हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे कॉन्सेप्ट की और उस कॉन्सेप्ट को हम आपको प्रैक्टिकली जो है इम्प्लीमेंट करके दिखाएंगे, जिसको कहते हैं मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस। दोस्तों, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के बारे में मैंने आपसे पहले भी काफ़ी वीडियोस में चर्चा की है और दिखाया है आपको कि कैसे मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस होता है। इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली देखेंगे, कुछ भी बात हवा में नहीं करेंगे और प्रैक्टिकली आपको मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस आप कैसे इसके ऊपर जो है एक स्ट्रैटेजी क्रिएट कर सकते हैं और इसके ऊपर कैसे कैसे आपको फीचर्स अवेलेबल हैं स्ट्रीक पे, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस कैसे किया जाता है उसके ऊपर हम थोड़ा सा आपको बताएंगे और उसके बाद हम जो है आपको सारे फीचर्स और स्ट्रैटेजी प्रैक्टिकली बना के बना के दिखाएंगे। इससे पहले दोस्तों एक अनाउंसमेंट, अगर आपने ट्रेडिंग लैब का यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो आप कर लीजिए। ऐसे ही जो है अच्छे वीडियोस लेके हम आपके लिए आते रहते हैं और बेल आइकन दोस्तों ज़रूर प्रेस कीजिएगा यहाँ पे, ताकि जो भी वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आ, तो दोस्तों मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस होता क्या है मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। देखिए, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस का फंडा होता है जिसमें कि आप एक छोटा टाइम फ्रेम और एक बड़ा टाइम फ्रेम फॉलो करते हैं। बड़े टाइम फ्रेम के अंदर जो है आप प्राइस एक्शन को स्टडी करते हैं, प्राइस एक्शन को रीड करते हैं और छोटे टाइम फ्रेम के अंदर आप उस बड़े टाइम फ्रेम की डायरेक्शन में एंट्रीज प्लान करते हैं। तो यहाँ पे छोटा टाइम फ्रेम आपका कुछ भी हो सकता है, कॉम्बिनेशन आपका, जैसे कि आप वन आवर का चार्ट ले सकते हैं और 15 मिनट का चार्ट ले सकते हैं कि वन आवर के चार्ट में अगर आपको कोई ट्रेंड दिखता है या फिर कोई ब्रेकआउट दिखता है तो आप अपनी एंट्रीज 10 मिनट के टाइम फ्रेम में या 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, यानी छोटे टाइम फ्रेम में प्लान कर सकते हैं। और कॉम्बिनेशन क्या होते हैं कि आप डेली चार्ट, आप देख रहे हैं कि कोई डेली चार्ट पे आपको कोई प्रॉपर एंट्री मिलती है। देखिए, ट्रेंड को एनालाइज करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। आप प्योर प्राइस एक्शन पे भी जा सकते हैं, आप ब्रेकआउट्स पे भी जा सकते हैं, आप ट्रेंड फॉलोइंग पे भी जा सकते हैं, ट्रेंड रिवर्सल पे भी जा सकते हैं, इंडिकेटर्स की मदद ले सकते हैं, ऑसिलेटर्स की मदद मदद ले सकते हैं, मूविंग एवरेजेस यूज कर सकते हैं। तरीके हज़ारों हैं दोस्तों। कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, कॉन्सेप्ट समझेंगे तो आपको वो जो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आप तरीके अपने आप ढूंढ लेंगे कि आपको आपको क्या सूट करता है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, हम यहाँ पे आर्ली टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे। देखिए, ये आर्ली टाइम फ्रेम है और ये कोटक महिंद्रा बैंक का चार्ट है। <coughs> तो मैं आपको बेसिक एक्सप्लेन कर दूं कि हम करने क्या वाले हैं। देखिए, हम यहाँ पे आरएसआई का यूज़ करेंगे हायर टाइम फ्रेम में। आरएसआई इंडिकेटर आपको पता ही है, आरएसआई बहुत पॉपुलर जो एक इंडिकेटर है। और आरएसआई के आरएसआई में हम क्या करेंगे दोस्तों, आरएसआई में हम 50, देखिए ओवरबॉट और ओवरसोल्ड इसका 70-30 यूज़ होता है, आपको पता ही है। यहाँ पे हम आरएसआई यूज़ करेंगे 50, यानी जब भी वन आवर के टाइम फ्रेम में, देखिए अब ध्यान से समझिएगा, वन आवर के टाइम फ्रेम में आरएसआई 50 को क्रॉस करके ऊपर जाता है। देखेंगे आप यहाँ पे, आ, ये देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आरएसआई ने, ये देखिए आरएसआई नीचे चल रहा था 50 के, ये 50 की लाइन है, मैंने मार्क कर दी है, और यहाँ पे आरएसआई ने ऊपर क्रॉस किया, तो इस कैंडल पे आप क्रॉस किया, तो आपकी एक कंडीशन होगी कि हायर टाइम फ्रेम में यानी आर्ली चार्ट में आरएसआई जो है वो हायर देन होना चाहिए, यानी ऊपर चलना चाहिए 50 के। इसका मतलब मोमेंटम 50 के ऊपर आरएसआई जैसे ही जाता है तो एक प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है कि आपका मोमेंटम जो है एक आएगा ऊपर की तरफ, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। आ, इसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एंट्री प्लान करेंगे 10 मिनट के टाइम फ्रेम में। आरएसआई मैंने आपको बता दिया। अब देखिए यहाँ पे जो आरएसआई लगा हुआ है इसका कोई यूज़ नहीं रह जाता, क्योंकि ये आरएसआई 10 मिनट के टाइम फ्रेम का आरएसआई है जो आपको नीचे दिख रहा है। जो आर्ली आरएसआई था वो मैंने आपको दिखा दिया। देखिए यहाँ पे 11 तारीख को मोमेंटम आया, और आर्ली आरएसआई अगर आप देखेंगे यहाँ पे देखिए टेन, दस तारीख को जो मोमेंटम आया था वो आपका करीबन, देखिए ये देखेंगे तो यहाँ पे कहीं पे आ रहा है 10 तारीख का मोमेंटम, देखिए यहाँ करीब करीब आ रहा है, ये देखिए ये आ रहा है, आ, तो ये आपका मोमेंटम वाली कैंडल है जो मैं आपको दिखा रहा था। और यहाँ पे हम क्या प्लान करेंगे, यहाँ पे हम सुपर ट्रेंड से एंट्री लेंगे। देखिए सुपर ट्रेंड आपका बहुत अच्छा चलता है, आपने देखा होगा। देखिए यहाँ पे आपका हम एंट्री किससे लेंगे, जब भी टेन मिनट के टाइम फ्रेम में प्राइस जो है, प्राइस क्रॉस करने के, प्राइस जो है सुपर ट्रेंड को क्रॉस करके ऊपर आ जाता है। तो देखिए इसी कैंडल पे प्राइस ऊपर भी आया। तो मैंने क्या किया, मैंने एक बड़े टाइम फ्रेम में यानी आर्ली टाइम फ्रेम में देखा कि आरएसआई कब 50 के ऊपर जाता है, यानी मोमेंटम आता है बड़े टाइम फ्रेम में, और 10 मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने देखा कि प्राइस कब सुपर ट्रेंड को क्रॉस करके ऊपर चला जाता है। तो आपके लिए छोटे टाइम फ्रेम में भी, जो कि बड़े टाइम फ्रेम में बुलिश ढूंढा हमने और छोटे टाइम फ्रेम में बुलिश एंट्री ढूंढी, इस कहने का मतलब ये है। आप आरएसआई के बदले एमएसीडी यूज कीजिए, स्टोकास्टिक यूज कीजिए, आप जो है सुपर ट्रेंड के बदले मूविंग एवरेज यूज कीजिए, कुछ भी यूज कीजिए, लेकिन कॉन्सेप्ट समझ लीजिए कि कॉन्सेप्ट मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। तो आशा करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। हम डायरेक्टली दोस्तों यहाँ पे चलते हैं स्ट्रीक पे, और स्ट्रीक के ऊपर हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे। आप स्ट्रीक पे काइट और एंजल वन से और फाइव पैसा से लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास दूसरे ब्रोकर्स का अकाउंट है तो आप उन्हें ट्वीट कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको ये तीन में से कोई एक अकाउंट होना चाहिए यहाँ पे लॉगिन करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने काइट से लॉगिन कर लिया है और zerodha kite से लॉगिन करने के बाद मैं आ गया हूँ स्ट्रैटेजी क्रिएशन की स्क्रीन पे। अगर आपके पास ज़ीरोधा अकाउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मैंने zerodha kite का लिंक और एंजल वन का भी लिंक डाल दिया है, फाइव पैसा का भी लिंक है, आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और स्ट्रीक का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे, अब यहाँ पे देखिए कुछ स्टॉक्स मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, जैसे कि टाटा मोटर्स ऑटो का स्टॉक हम ऐड करेंगे, हम यहाँ पे स्टील का भी ऐड कर लेंगे, हिंडाल्को। देखिए स्ट्रैटेजी मैं आपको सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए बता रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट क्या है। आप इसके ऊपर अपनी स्ट्रैटेजी भी बना सकते हैं, जैसा भी आपको आ, जो आ, जैसा भी आप आपको आपके लाइफस्टाइल को, आपके ट्रेडिंग स्टाइल को सूट करता है। तो यहाँ पे आ, जो टाइम फ्रेम है दोस्तों, हम यहाँ 10 मिनट का लेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था। कंडीशन बाय की होगी, क्वांटिटी हम वन डालेंगे टेस्ट के लिए, और यहाँ पे हमारी दोस्तों कंडीशन आएगी। अब देखिए मैंने आपको बताया था पहली कंडीशन जो होगी वो हमारी 10 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलेगी। तो यहाँ पे हम 10 मिनट के टाइम फ्रेम पे डायरेक्टली डाल देंगे क्लोजिंग प्राइस, यानी क्लोजिंग प्राइस जो है वो क्रॉसेज अबव हो। क्रॉसेज अबव किससे हो? क्रॉसेज अबव हो हमारा सुपर ट्रेंड से, सुपर ट्रेंड 730 से। आ, इसके बाद दूसरी मेरी कंडीशन होगी दोस्तों, वो होगी यहाँ पे आपका काम आएगा मल्टी टाइम फ्रेम का। ये multi time frame completed function आपको यहाँ पे आएगा और मल्टी टाइम फ्रेम कंप्लीटेड में देखिए आप यहाँ पे टाइम फ्रेम चूज कर सकते हैं। अब देखिए गौर करने लायक आपके लिए बात ये है कि जो आपने टाइम फ्रेम यहाँ पे चूज किया है, आप यहाँ पे देखिए 10 मिनट उससे हायर टाइम फ्रेम आपको चूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आर्ली टाइम फ्रेम, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम आरएसआई आर्ली टाइम फ्रेम का पकड़ रहे हैं, तो यहाँ पे आरएसआई हम पकड़ेंगे आर्ली टाइम फ्रेम का। तो ये मल्टी टाइम फ्रेम जो फंक्शन है ये आपका काम यही करेगा। तो यहाँ पे देखिए मल्टी टाइम फ्रेम के अंदर हमने आर्ली डाला और यहाँ आरएसआई डाल दिया। तो ये आरएसआई किसको रेफर करेगा? एक घंटे वाला आरएसआई, जो वन आवर का आपका आरएसआई चल रहा है, चल रहा होगा, उसको रेफर करेगा। और इसको हमने क्या कहना है कि ये हायर देन होना चाहिए किससे? फिफ्टी से। अगर ये हायर देन होगा मेरा फिफ्टी से, तो मेरी दोनों कंडीशन दोस्तों मीट, दोनों कंडीशन आ, मेरी हाई प्रोबेबिलिटी वाली हो गई कि आर्ली चार्ट पे आरएसआई जो है 50 से ऊपर चल रहा होना चाहिए और जो मेरे 10 मिनट के टाइम फ्रेम है, देखिए यहाँ मैंने मल्टी टाइम फ्रेम कंप्लीटेड नहीं लगाया है, तो ये कहाँ किस टाइम फ्रेम को रेफर करेगा, जो मैंने यहाँ पे ऊपर दिया है 10 मिनट का टाइम फ्रेम। तो यहाँ पे 10 मिनट के टाइम फ्रेम पे जब क्लोजिंग प्राइस सुपर ट्रेंड को क्रॉस करके ऊपर आएगा तो ये दोनों कंडीशन जब मीट होंगी तो मेरा यहाँ पे आ, आ, जो है कंडीशन आ जाएगी ट्रेड लेने की। और स्टॉप लॉस दोस्तों कितने का लगाना है, स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस वैसे तो आपकी अपनी रिस्क मैनेजमेंट पे होता है, लेकिन हम यहाँ इलस्ट्रेशन के लिए आपको जो है ना वन इस टू टू का स्टॉप लॉस रखेंगे। तो वन इस टू टू का स्टॉप लॉस रखेंगे तो देखिए आपकी अपनी रिस्क मैनेजमेंट पे है। और यहाँ पे हम इसका नाम देंगे multi time frame bullish strategy. तो ये multi time frame bullish strategy मैंने इसका नाम दे दिया है। और जब इसको हम सेव एंड बैक टेस्ट करेंगे तो आपके पास देखिए कुछ रिजल्ट्स आएंगे। और देखिए यहाँ पे कुछ देखिए रिजल्ट्स, देखिए आप आपका काम है यहाँ पे टेस्टिंग करना, आपका काम है डिफरेंट टाइम फ्रेम्स पे टेस्टिंग करना। जैसे आप टेन मिनट ले सकते हैं, फिफ्टीन मिनट ले सकते हैं। जिन स्टॉक्स पे ये काम नहीं कर रही है तो उन स्टॉक्स को हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आप टाटा मोटर्स, हिंडाल्को, ये मैंने ऐड करे कुछ स्टॉक्स, तो इन पे देखिए यहाँ पे आप आप सिग्नल्स भी देख सकते हैं। जैसे आप यहाँ शो ट्रेड्स करेंगे तो कब आपको कौन सा सिग्नल मिला, चार्ट आपके लिए यहीं पे आ जाता है कि आपको एंट्री कब मिली, एसएल कब हिट हुआ, टारगेट कब हिट हुआ, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ चार्ट पे मिल जाती हैं। कितने आपको ट्रेड्स मिले ये भी आ जाता है। देखिए यहाँ ट्वेल्व ट्रेड्स मिल रहे हैं हिंडाल्को में, आठ प्रॉफिट में गए हैं, चार आपके लॉसेज में गए हैं। टाटा मोटर में ग्यारह में से छः प्रॉफिट में गए, पाँच जो है लॉस में गए। तो दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट अगर आप सिनेरियोज ट्राई करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट अपने अकॉर्डिंग ट्वीक करेंगे जो आपका ट्रेडिंग स्टाइल है, तो आप इसको और रिफाइन कर सकते हैं इस स्ट्रैटेजी को। <coughs> स्ट्रैटेजी बताने का यही मतलब है कि आप जो है इस चीज़ को ट्राई करें और कॉन्सेप्ट को समझें। तो यहाँ पे देखिए आप इसको ट्रेल भी देख सकते हैं कि ट्रांजैक्शन डिटेल्स में कब कब आपको एंट्री मिली। देखिए यहाँ देखेंगे, देखिए यहाँ पे 18 अक्टूबर को मिली आपको, फोर्थ अक्टूबर को मिली है, 29 सितंबर। और चार्ट पे आपको जाने की डायरेक्टली वहाँ ज़रूरत नहीं है, दूसरे ब्रोकर प्लेटफॉर्म पे आपको यहाँ डायरेक्टली चार्ट पे ही मिल जाती हैं चीज़ें और सारे आपके पैरामीटर्स आ जाते हैं, जिसमें कि आपका नंबर ऑफ विन्स कितनी है, lose number of losses, winning streak, losing streak, max gain, max loss, ये सारी मैक्स ड्रॉडाउन कितना आ रहा है, ये सारा भी आ सकता है। अब जिनमें ये स्ट्रैटेजी थोड़ा कम काम कर रही है या अच्छा काम नहीं कर रही है, आप उनको हटा भी सकते हैं। और यहाँ पे डिप्लॉय करेंगे तो डिप्लॉय में आप अपनी position sizing भी चेंज कर सकते हैं depending on your risk management. आप देखिए जिन जिन स्टॉक आप कितना कैपिटल एलोकेशन रखना चाहते हैं वो सारा रिस्क मैनेजमेंट का पार्ट है, उसको मैंने अलग वीडियो में आपके लिए कवर किया था, उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप स्ट्रीक के ऊपर जो रिस्क मैनेजमेंट कैसे करते हैं वो सारी चीज़ें भी कवर कर सकते हैं।
यहाँ पे आपको स्ट्रैटेजी कितने दिन के लिए लाइव करनी है ये आप यहाँ बता सकते हैं, स्ट्रैटेजी साइकिल बता सकते हैं और होल्डिंग टाइप MIS या CNC पे चलाना है वो बता सकते हैं, ऑर्डर टाइप, तो ये सारी चीज़ें आप करके आपके पास लास्ट में दो ऑप्शन आ जाते हैं। एक तो पेपर ट्रेड का होता है दोस्तों, एक टेक लाइव का। पेपर ट्रेड में आपका वर्चुअली आपको सिग्नल मिलते रहते हैं और आप वर्चुअली किसी भी स्ट्रैटेजी को जो है ना टेस्ट करते रहते हैं और उसकी वो कैसा परफॉर्म कर रही है लाइव मार्केट में, ये हेल्प करता है। जब आप इसको यहाँ टेक लाइव कर देंगे तो टेक लाइव पे आपकी ये स्ट्रैटेजी रियल सिनेरियो में चली जाती है और आपको जब भी आ, जो सिग्नल्स आते हैं, जो कि आप Zerodha Streak की ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फ़ोन पे, तो आपको on the go on the fly कहीं भी हो आप, तो आपको सिग्नल आ जाएगा, आप उसके ऊपर अपना डिसीजन ले सकते हैं कि आपको उसमें उसको ट्रेड करना है या नहीं करना है। तो यहाँ जब भी ये स्ट्रैटेजी में कंडीशंस मीट होंगी जो हमने डिफाइन की है, ये एंटर्ड स्टेट में चली जाती है और अगर आप इसको यहाँ पे ऑफ कर देंगे तो ये स्टॉप्ड में चली जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस का कॉन्सेप्ट प्रैक्टिकली देखा, कुछ भी चीज़ें हमने जो है हवा में नहीं कही, हमने प्रैक्टिकली आपको बताया कि मल्टी टाइम फ्रेम आप इंप्लीमेंट कैसे कर सकते हैं। अब इसके वेरिएशंस हो सकते हैं, आप इसको वेरी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, आप कॉम्बिनेशन कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, MACD का मूविंग एवरेज के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो हर चीज़ का एक अपना जो है ना अपना रोल होता है, हर इंडिकेटर का ऑसिलेटर का अपना रोल होता है। रिडंडेंसी से बचें, मतलब कि एक ही चीज़ को ए, एक ही तरह के जो इंडिकेटर्स हैं उनका यूज़ ना करके अलग अलग हर इंडिकेटर का अपना यूज़ है। कोई ट्रेंड पकड़ने के लिए ज़रूरी है, कोई ओवरबॉट ओवरसोल्ड बताने के लिए ज़रूरी है, तो वो कॉम्बिनेशन आपको क्लियर होना चाहिए। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया तो ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा। जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, जो भी आप यूज़ करते हो, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी दोस्तों ये फ्री ऑफ कॉस्ट नॉलेज पहुँचे। थैंक यू दोस्तों।